दोस्तों मेरे पास है ये Realme का G T Neo three T और इस फ़ोन को हम छः मंथ से भी ज़्यादा टाइम से यूज कर रहा हूँ और इस फ़ोन में मुझे बहुत सारा प्रॉब्लम दिखा है जो कि इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। क्योंकि दोस्तों अभी ये फ़ोन Flipkart पे मात्र अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया मिल रहा है। साथ ही साथ दोस्तों आपको बताएंगे कि क्या अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में इस फ़ोन के साथ जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए और ये फ़ोन किन लोगों के लिए ज़्यादा बढ़िया होगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इस फ़ोन का अगर लुक का बात करें तो देखिए ये फ़ोन लुक के मामले में साधारण सा लगता है, वैसा कुछ बहुत बढ़िया सा लुक नहीं है। लुक के मामले में फ़ोन साधारण सा है और इन हैंड फील फ़ोन का ठीक ठाक है। फ़ोन हाथ में लेने के बाद लाइट वेट लगता है, ये सब चीज़ों में फ़ोन अच्छा है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन का डिस्प्ले भी बढ़िया है, डिस्प्ले का ब्राइटनेस भी बहुत ज़्यादा है और डिस्प्ले का टच सेंसिटिविटी भी बढ़िया है, स्क्रॉलिंग वगैरह ये सब में बढ़िया है। ऐप ओपन करेंगे क्लोज करेंगे तो ये सब में ठीक ठाक रहेगा। हाँ, जब इस फ़ोन को बहुत देर तक आप यूज करेंगे और फ़ोन अगर हीट हो जाएगा ना तो फिर कभी कभार क्या होगा कि कोई नॉर्मल सा एप्लीकेशन को भी जब आप ओपन करेंगे तो उसका एनिमेशन दिखा करके बस रह जाएगा, वो आगे खुलेगा ही नहीं, और खुलेगा भी तो बहुत देर में खुलेगा। सिंपल वर्ड में समझिए कि बहुत ज़्यादा यूज करने के बाद जब फ़ोन हीट होता है तो फ़ोन फंसता है ऐप ओपन और क्लोज में भी, और जिस ऐप को आप यूज करते रहेंगे वो अचानक से बंद हो जाएगा बिल्कुल और होम स्क्रीन पे आ जाएगा फ़ोन। एक बार मेरे साथ ऐसे ही हुआ कि लूडो किंग एप्लीकेशन को ओपन किए थे गेम खेलने के लिए, अभी स्टार्टिंग किए थे और फ़ोन उससे पहले बहुत देर से हम यूज कर रहे थे, थोड़ा सा फ़ोन हीट भी हो गया था। जैसे ही हम गेम खेलना स्टार्ट किए वैसे ही फ़ोन अचानक ही फंस गया, कुछ काम ही नहीं कर रहा था और फिर बिल्कुल बैक होकर के होम स्क्रीन पे आ गया। ऐसा लगा कि जैसे कि एप्लीकेशन क्रैश होकर के बिल्कुल क्लोज हो गया हो, अब आगे चल ही नहीं सकता है, ऐसा इशू आ रहा था। दूसरी बात दोस्तों, जब इसमें कोई म्यूजिक को प्ले करेंगे या फिर वीडियो देखेंगे और वॉल्यूम को फुल कर देंगे ना तो बैक साइड पे वाइब्रेशन होता है। कैमरा के पास वाला एरिया में जहाँ की आपको दिखा रहे हैं इस पार्ट पे ना बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन क्रिएट करता है जो कि बिल्कुल इरिटेटिंग सा लगता है। ये इस फ़ोन का बहुत बड़ा निगेटिव साइड है। वहीं दोस्तों जब से इस फ़ोन में एक दो अपडेट आया है, अपडेट आने के बाद एंड्रॉयड थर्टीन में गया और उसके बाद भी एक अपडेट आया है, तो दो अपडेट के बाद ना ये फ़ोन और ज़्यादा थोड़ा सा स्लो चलने लगा है, कभी कभी फंसता है नॉर्मल एप्लीकेशन में भी, और बैटरी ड्रेन बहुत फास्ट होता है। सिंपल वर्ड में समझिए कि हम सुबह आठ बजे से फ़ोन को यूज करना स्टार्ट करते हैं रात के बारह बजे तक, और आठ से बारह के बीच में हमको कम से कम फ़ोन को तीन बार चार्ज करना पड़ता है, तब जा कर के बारह बजे तक चलता है। जबकि मेरा बहुत ज़्यादा गेमिंग नहीं है, हम गेमिंग नहीं करते हैं, नॉर्मल एक वीडियो को एडिट करते हैं, तो एक वीडियो को एडिट करने में मुश्किल से मुझे एक से डेढ़ घंटा लगता है या मैक्सिमम दो घंटा। तो समझिए कि दो घंटे का ही बस थोड़ा सा हैवी यूज होता है, बाद बाकी हम नॉर्मल यूज करते हैं, ब्राउजिंग करते हैं या फिर यूट्यूब पे वीडियो वगैरह देखते हैं, बट हमको तीन बार चार्ज करना पड़ता है, कभी कभार तो चार बार भी चार्ज करना पड़ जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जिससे कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान भी हूँ।
उसके बाद दोस्तों कैमरा डिपार्टमेंट में फ़ोन ठीक ठाक है। जब आप इसे फ़ोटो को क्लिक करेंगे तो नेचुरल जो फ़ोटो रहता है, आपका आंख जिस इमेज को जैसा देख रहा है बिल्कुल वैसा नहीं रहता है। कलर को बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है। पहले इतना ज़्यादा नहीं करता था, लेकिन जब से दो अपडेट आया है ना तब से बहुत ज़्यादा ये फ़ोन जो है कलर को बूस्ट करने लगा है, जो कि एकदम बेकार बात है। और उसके बाद पोर्ट्रेट फ़ोटो जब क्लिक करते हैं तो कभी कभार एज डिटेक्शन बढ़िया से नहीं कर पाता है और कभी कभार बैकग्राउंड को ढंग से ब्लर भी नहीं कर पाएगा, और ब्लर करेगा तो मेन ऑब्जेक्ट जो रहेगा उसका भी कुछ पार्ट ब्लर कर देगा। तो कैमरा के मामले में फ़ोन बहुत साधारण और बेकार सा ही मुझे लगा है और बिल्कुल हम सेटिस्फाइड नहीं है इस फ़ोन के कैमरा से। वहीं दोस्तों देखिए गेमिंग वगैरह इस फ़ोन के साथ आप कर सकते हैं। गेमिंग के मामले में ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, लेकिन हाँ बहुत देर तक हैवी यूज करेंगे और फ़ोन अगर हीट हुआ तो वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाएगा और फंसने लगेगा फ़ोन। और कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि सडनली गेम क्लोज होकर के होम स्क्रीन पे आ जाएगा, ऐसा भी प्रॉब्लम हो सकता है। वैसे नॉर्मल वे में गेमिंग करते हैं तो ठीक ठाक चलेगा। वहीं एक और प्रॉब्लम का बात करें तो देखिए पावर डायरेक्टर से जब हम वीडियो को एडिट करते हैं और उसमें अगर फुल एच डी का वीडियो रहता है और उसको अगर एडिट करते हैं इसमें डाल करके तो ये बहुत ज़्यादा फंसता है, ठीक है, बिना ज़्यादा लेयर लगाए हुए ही फंसता है, सिर्फ वीडियो को कट करने में ही फंसने लगता है और रुक रुक करके चलता है, ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो एडिटिंग के मामले में ये फ़ोन एकदम घटिया, बकवास, निकम्मा स्मार्टफोन है। और इस फ़ोन को लिए थे कि ठीक से एटलीस्ट नॉर्मल एडिटिंग तो कर दे, लेकिन उस काम को भी बढ़िया से नहीं कर पाया। ये इस फ़ोन का बहुत बड़ा निगेटिव साइड है। और दूसरा इसका बैटरी ड्रेन, तीसरा कैमरा भी अच्छा नहीं है, चौथा कि वाइब्रेशन करता है बैक साइड से। वहीं दोस्तों इस फ़ोन का प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी अच्छे से काम नहीं करता है। जब कभी हम कॉल लगाते हैं और कॉल लगाने के बाद जैसे ही कान में टच करते हैं बात करने के लिए तो डिस्प्ले का लाइट जला हुआ रहता है, कभी क्लोज भी हो जाएगा कभी जला हुआ भी रह जाएगा। तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर अच्छे से वर्क नहीं करता। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर का काम होता है कि कॉलिंग के टाइम पे डिस्प्ले का लाइट को क्लोज करना। जैसे ही फ़ोन का टॉप साइड जो है वो कहीं पे भी टच हो, चाहे वहाँ पे हम हाथ लगाएं, तो उस टाइम डिस्प्ले का लाइट क्लोज होना होता है, लेकिन ये फ़ोन बहुत बार मिस कर देता है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन को जब आप पैकेट में रखेंगे तो बहुत ज़्यादा इस पर टच आता है और टच के कारण हमेशा ये फ़ोन ना कैमरा को ऑन कर देगा या फिर इसका फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगा। अब पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, जब भी एक्सीडेंटल टच होगा तो हमेशा ही कैमरा ही ऑन होगा या फिर फ्लैश लाइट he on होगा, और इससे बहुत ज़्यादा हम इरिटेट हो गए हैं, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा बकवास और घटिया प्रॉब्लम है। ये सब इस फ़ोन का ना बड़ा बड़ा प्रॉब्लम है। और फाइव जी के कनेक्टिविटी में देखिए फ़ोन ठीक ठाक है, उसमें कोई इशू नहीं आएगा। तो दोस्तों यही सब कुछ हाईलाइटेड प्रॉब्लम था जो कि इस वीडियो में आपके साथ शेयर किए हैं। और भी है, उतना अगर बताने लग जाएंगे तो फिर वीडियो एक घंटा का हो जाएगा। तो इसलिए सिंपल वर्ड में आपको कहना चाहते हैं कि अगर आपको सिर्फ और सिर्फ गेम खेलने से मतलब है और फ़ोन का डिस्प्ले अच्छा हो तो नो डाउट अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में इस फ़ोन के साथ आप जा सकते हैं, आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। लेकिन इसके अलावा कुछ और एक्सपेक्टेशन है तो मैं कहूँगा इस फ़ोन को छोड़ दीजिए।
ये एक लालच ज़रूर है, क्योंकि आप खुद ही सोचिए कि जब ये फ़ोन इतना ही बढ़िया होता तो कोई कंपनी दस हज़ार के डिस्काउंट पे क्यों देती, क्योंकि ये फ़ोन तो तीस हज़ार तक के प्राइस पे लॉन्च हुआ था ना। और मैं इस फ़ोन से बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं हूँ, कुछ दिनों में मैं चेंज करने वाला हूँ इस फ़ोन को। ये फ़ोन मेरे लिए तो एकदम बेकार ही है। और आपको अगर ये फ़ोन लेना ही है तो आप दोस्तों Flipkart से परचेज कर सकते हैं। और आपके पास अगर Flipkart एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड रहेगा तो वहाँ पे एक हज़ार रुपये का और डिस्काउंट मिलेगा और फिर इस फ़ोन को आप अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में परचेज कर सकते हैं। अभी इसका प्राइस उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया, लेकिन हज़ार का डिस्काउंट मिल रहा है Flipkart एक्सिस बैंक के कार्ड पे। तो दोस्तों मुझे जो सही लगा मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दे दिया हूँ, बाद बाकी आपकी मर्जी। Thank you so much for watching this video.